एपना रही है इसलिए मैं तोड़ा सा वॉकशिग कर रहा हूँ Walking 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 ए वह भी इस कमरे में देख तु सवाल तू कर सकता है पर मैं जवाब नहीं दे सकता हूं यार मुझे जाने देश वक्त मेरी किसमत ही खराब है मेरे दोस्त मैं जा रहा हूं सुधर्जा बेटा ऐसा वैसा कुछ मत करना जूली को पता चल गया ना तो तेरी खैर नहीं बेटा समझ गया चल चलते हैं आजा कुछ बोलना मत है कि माडम मा बॉड़ मा बोलो माडम कामणी जी कहीं दिखाय नहीं दे रही है उन्होंने कौफी बी पे ली और जूब आक alltid काम करने थे वह सब काम कर चुकी है अब बोलो तुम ही क्या चाहिए यह बस कुछ पूछ ना था मुझे खोद इतने काम है तुम्हारे सवालों की जवाब कहां से दू अब जाओ यहां से लगता है कामनी ने किसी को बताया नहीं मैं बच गया माडम मां क्या है बेटी यहां आईए नील पॉलिष कहां मिलेगी बताओ नीचे दुकान पर में सेंडरे कहां मिलेगा छी ची ची ते बेखकोफ क्या बख रही है तुक चुप रहे ना क्मारा आ रही हूं कम गम जब यहां मेरे गश बच अप का है सरदर्द है नहीं तो बुखार आया है तो फिर हूआ क्या है या ची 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 नैपकिन चाहिए ओ धीरे बोलो ना ड्राइवर को भेजती हूँ जो चाहिए मंगवा लेना मुझे भी कुछ लेना है वो भी मंगवा लेती हूँ देकार में क्यों असरा है बाई अच्छा हुआ मेरे ऐसे दिन नहीं आए तु और वो मोटी सोच कर ही हसी आ रही है क्यों मजाक उड़ा रहा है मेरा एई उस दिन तेरा टाइम धना पर टाइम बदलते हुए देर नहीं लगती है इसलिए कह रहा हूँ कि ज्यादा हुश्यारी मत दिखाया कर ए चुप रहा ना इससे माफी मांगने को कहो लेकिन क्यों इसने मेडमा के बेज़दी की आके हुआ क्या है क्या परिशानी है क्या परिशानी है सारी परिशानी एक जैसी ऐसी बाते मत करो तुम्हें और उनमें आखिर फरक है तुम अंदर हो और वह बाहर है बता क्या फरक है उनसे गलती हो गई अरे क्या गलती हो गई जाओ यहां से चल रोहन माडमा आओ बेटा मुझे अभी बता चला हमें माफ कर दीजिए मैं तो वो सब कपकब भूल गई अरे जानते हैं उन्होंने क्या किया इसा भी क्या किया अंजाने में गलती हुई है कि हरकते ही ऐसी है क्या कहा तुने हमारी पैदाइश के भारे में बोलेगा हां मर्द और और ओरत की बीच हमें भगवान ने बनाया इसमें हमारी क्या गलती है एक बात और बताऊं साथ जन्मों मेंसे एक जनम हमारी जून का लेना ही पड़ता है चाहे वो मर्द हो जाहे और अ जीव जन्तू कीडे मकौडे इंसान की तरह सभी का कोई न कोई उद्देश्य होता है। हमारा भी उद्देश्य होगा, मुझे पूरा यकीन है। सॉरी मौसी, माफ कर दो मुझे। इस जिंदगी के लिए मैं शर्मिंदा नहीं, बल्कि बहुत खुश हूँ। हम लोग उस हाथ की तरह हैं, जो मंदर का उच्सव करते हैं और आशिरवाद लेते हैं। हम तो ऐसे ही हैं, मंदर के सामने भी मागने लगते हैं। हम तो ऐसे ही हैं, हाथियों के तो अच्छे दिन आ गए, पता नहीं हमारे कब आएंगे। मुझे तो कामिनी देवी की माता जी ने सहारा दिया, बेचारी, घर क्रोग से चल बसी। उसी दिन से आज तक कामिनी देवी मेरी ही गोद में पली हैं। आप पढ़ाई क्यों नहीं करते हैं। आप लोग पढ़ने कहां देते हो? पढ़ने के लिए पैसे चाहिए, कहां से आएंगे? पढ़ने के लिए एजुकेशन लोन क्यों नहीं ले लेते? हमें कौन लोन देता है? ऐसा होता तो कितना अच्छा होता? एक केले का पेड़ काटने से दूसरा खड़ा हो जाता है, लेकिन हमारे वंश में ऐसा कहां होता है? कामिनी की देशन खासे चार किननर पढ़ा रही हूँ स्कूल में पढ़ने के लिए अगर हमें भी एक कोने में जगा दे, तो काफी होगा इसी तरह अगर हम मर जाएं, तो हमारे मरने के बाद हमारे बच्चों को भी पैसे मिले, ऐसी कोई स्कीम बता दो देश के लिए हम भी कुछ करते हैं, सब के साथ हम भी लड़ते हैं, लेकिन हमारे बारे में देश का कोई नेता नहीं सोचता हम भी देश का हिस्सा हैं, हमारे बारे में कौन सोचेगा एक दिन जरूर आपकी जिन्दगी बता जाएगी राजा महराजा की जमाने से लेकर आज तक प्रजा तंत्र में हम लोग हमेशा लोगों का एक खिलोना बनके रह गए मैं आखे बंद करने से पहले चाहती हूँ कि हमारे जैसे लोग भी समुदाय का हिस्सा बने बताएए क्या ऐसा होगा ऐसा कभी होगा मैं आप से पूछती हूँ आपको कुछ करना होगा मुझे आपसे यहीं उम्मीद है के रुको लनके से आने दो सात में दूंगे वो बाहर गया है सही अखेली अक्यले अक्यले घूम्ने निकल गया है तुन स्क्रॉस को बच्च्रा का बच्चे बहुत पसंद यस्य बच्चे को में लूट है ले आया कितना सुन्दर है देखो ना तुम फिक्र मत करो देखना तुम्हारे जुड़वा बच्चे होंगे और हमारे प्यारा बच्चा यह हमारी स्पीड मैच नहीं कर पाएंगे रहा है तुम संभालो इसे क्या मुझा कर लाएं तू उफर लाएं तुम्हारे हैं दूद्द पी ले दने मुन्हें बच्चे तू दूद्द पीले जुजा होके तूद पीले हुआ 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 है नमस्ते मेडम मेडम जेवर लाया हूँ तुम्हें किसने आने के लिए कह था आपने अर्जेंट है कह था ठीके यहां रखो